नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में ग्रामीण ऊर्जा साथी के लिए करें आवेदन। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड युवाओं को ग्रामीण ऊर्जा साथी बनने का मौका दे रहा है। पहले चरण में राज्य के ग्यारह जिलों की ग्यारह सौ बावन पंचायतों में ग्रामीण ऊर्जा साथी के रूप में काम करने का मौका दिया जा रहा है। इनका काम संबंधित क्षेत्र के प्रति ट्रांसफार्मर से जुड़े उपभोक्ताओं की बिलिंग करना और बिल वसूली करना होगा। इसके एवज में वितरण निगम प्रति उपभोक्ता छः रुपया उनचालीस पैसा भुगतान करेगा। वहीं सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक बिलिंग करने पर एक प्रतिशत का अतिरिक्त कमीशन भी देगा। वहीं नब्बे प्रतिशत से अधिक बिलिंग करने पर दो प्रतिशत तक का कमीशन का प्रावधान है। बता दें, पहले चरण में राज्य के ग्यारह जिलों में सरायकेला, खरसावां, पलामू, देवघर, गोड्डा, गढ़वा, गिरिडीह, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, कोडरमा और साहिबगंज में ऊर्जा ग्रामीण साथी रखे जाएंगे। राज्य के ग्रामीण ऊर्जा साथी इसका लाभ उठा सकते हैं। इसमें मैट्रिक या दसवीं पास के साथ मोबाइल दुकान संचालक, इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान संचालक, साइबर कैफे संचालक, एनजीओ के माध्यम से बिलिंग काम करने वाले लोग इसका लाभ उठा सकते हैं। अर्हता पूरा करने वाले इच्छुक प्रार्थी निर्धारित प्रपत्र में आवेदन भरकर अपने संबंधित विद्युत आपूर्ति अवर प्रमंडल कार्यालय में सहायक विद्युत अभियंता के पास जमा कर सकते हैं। ग्रामीणों को मिलेगा वृक्षों का पट्टा, सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य की लगभग सत्तर प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। ऐसे में किसानों और मजदूरों की आमदनी बढ़ाने एवं उनके समृद्धि और खुशहाली के लिए सरकार प्रतिबद्ध है, क्योंकि जब हमारे ग्रामीणों की क्षमता बढ़ेगी तो राज्य भी सशक्त बनेगा। मुख्यमंत्री गुरुवार को हजारीबाग में आयोजित प्रमंडल स्तरीय मेगा किसान क्रेडिट कार्ड वितरण शिविर सह जागरूकता एवं विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। बता दें, केसीसी लोन में बैंकर्स को निर्देशित किया गया है कि वह किसानों को हर संभव सहायता करे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से इस्तीफा की मांग, विधानसभा में आक्रामक रहेंगे भाजपा विधायक। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र में भाजपा का तेवर आक्रामक रहेगा। विभिन्न मामलों में फंसे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के इस्तीफे की मांग पार्टी जोर शोर से उठाएगी। गुरुवार को पार्टी विधायक दल की बैठक में यह निर्णय हुआ है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में हुई बैठक में संगठन महामंत्री धर्मपाल सिंह समेत विधायक उपस्थित थे। भाजपा के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने बताया है कि मानसून सत्र के पहले दिन ही भाजपा सदन के बाहर आक्रामक रहेगी। जिस प्रकार से कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के संबंध में आपत्तिजनक शब्द कहे हैं, उस पर पार्टी कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से माफी मांगने की मांग करेगी।
राज्यपाल रमेश बैस नाराज, निजी यूनिवर्सिटी की जांच नहीं कर रहे अफसर। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य में कार्यरत निजी विश्वविद्यालयों की अभी तक जांच शुरू नहीं होने पर नाराजगी प्रकट की है। उन्होंने गुरुवार को निजी विश्वविद्यालय की वस्तु स्थिति की शीघ्र जांच करने का आदेश उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों को दिया। उन्होंने जांच कर उन विद्यालयों की मान्यता रद्द करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए जो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित शर्तों तथा यूजीसी के मानकों को पूरा नहीं करते हैं। Jharkhand के चतरा में मृत मिले 100 से अधिक सांप, वन विभाग ने शुरू की जांच। चतरा जिले के हंटरगंज प्रखंड के डाटम गांव के समीप एक स्थान पर 100 से अधिक सांप मृत मिले हैं। सभी मृत सांप विष रहित प्रजाति के हैं। इस घटना के बाद इलाके में सनसनी फैल गई है। हर कोई इन सांपों को देखने के लिए पहुंच रहा है। इतनी बड़ी संख्या में कभी भी यहां सांपों की मौत नहीं हुई थी। यह पहला मौका है जब इतनी बड़ी संख्या में एक साथ सांपों की मौत हुई है। बताया जा रहा है कि गांव के नज़दीक पिपरिया आहर है। आहर में मछली डाली गई है। मछली को मारने के लिए आहर के पानी को केमिकल डालकर विषाक्त कर दिया गया है। उसके बाद मछली मारने के लिए आहर में जाल लगाया गया है। उसी जाल में मछली के साथ सांप भी फंस गए। सभी सांप मारे हुए थे। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र आज से शुरू। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार 29 जुलाई से शुरू हो रहा है। छह कार्य दिवस वाले इस सत्र में 2 अगस्त को वित्तीय वर्ष 2022-23 का पहला अनुपूरक बजट पेश किया जाएगा। Jharkhand में सुखाड़ की स्थिति को देखते हुए मानसून सत्र में सुखाड़ पर विशेष चर्चा होगी। पहली बार सदन में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल नहीं होगा। बजट सत्र के बाद मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है। बता दें, पाँच अगस्त को मानसून सत्र की कार्यवाही समाप्त होगी। राष्ट्रपति पर अपमानजनक टिप्पणी के लिए सोनिया गांधी मांगे देश से माफी। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री सह खूंटी के भाजपा सांसद अर्जुन मुंडा ने मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस की कड़ी आलोचना की है। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी के द्वारा की गई अपमानजनक टिप्पणी के लिए सोनिया गांधी देश से माफी मांगे। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि जिस तरीके से कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने पद की गरिमा का ध्यान नहीं रखा और एक आदिवासी महिला खासकर राष्ट्रपति के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी की, उससे पूरे देश में कांग्रेस का चरित्र स्पष्ट हो गया है। इनके मन, विचार व सिद्धांतों में संवैधानिक पद पर बैठी आदिवासी महिला के प्रति कोई सम्मान नहीं है।
Jharkhand के पूर्व CM Babulal Marandi corona positive. Jharkhand के पूर्व सीएम व बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। उन्होंने पिछले दिनों संपर्क में आने वाले लोगों से कोरोना जांच करा लेने की अपील की है। ये जानकारी उन्होंने ट्विटर के जरिए दी है। इसमें उन्होंने कहा है कि कोरोना के लक्षण के आधार पर उन्होंने कोरोना टेस्ट कराया, इसमें जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इधर सीएम हेमंत सोरेन ने उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। अच्छी बारिश नहीं होने से Jharkhand में सूखे की संभावना। Jharkhand में इस बार बारिश की कमी की वजह से राज्य सूखा तय लगने लगा है। स्थिति अच्छी नहीं है, किसानों के चेहरे पर मायूसी छाई है। अगले एक सप्ताह तक भारी बारिश की उम्मीद भी नहीं है। इससे रोपा में भी तेजी की उम्मीद नहीं है। बता दें, बिचड़ा बर्बाद होने लगा है। संथाल, हजारीबाग और पलामू प्रमंडल की स्थिति बहुत ही खराब है। बीते साल अब तक करीब सात लाख हेक्टेयर में धान लग गया था। इस साल अब तक मात्र ढाई लाख हेक्टेयर में ही धान लग सका है। बीते साल की तरह इस वर्ष भी अठारह लाख हेक्टेयर में धान लगाने का लक्ष्य रखा गया था। श्रावणी मेले में 16 लाख श्रद्धालुओं ने कराई डेढ़ करोड़ की आमदनी। सावन माह की दूसरी सोमवारी के बाद बाबा बैद्यनाथ मंदिर को पिछले 12 दिनों में विभिन्न स्रोतों से 1.58 करोड़ की आय हुई है। वहीं श्रावणी मेला में तेरह दिनों में पंद्रह पॉइंट सात नौ लाख श्रद्धालुओं ने बाबा मंदिरों में जलाभिषेक किया। इसमें आंतरिक आर्घा से अधिकतम ग्यारह लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ बावन श्रद्धालुओं ने बाबा के दर्शन किए। बाबा मंदिर की आय में सर्वाधिक राशि शीघ्र दर्शनम के साठ प्रतिशत शेयर से मिली है। बता दें, शीघ्र दर्शनम कूपन के जरिए सैंतीस हजार अड़तीस भक्तों ने जलार्पण किया, जिससे मंदिर प्रशासन को बानवे लाख चौरासी हजार सौ रुपये की आय हुई है। उक्त जानकारी डीसी मंजूनाथ भयंत्री ने आर मित्रा स्थित मीडिया सेंटर में आयोजित श्रावणी मेला साप्ताहिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। धन्यवाद।